हलो एबरिवन, कैसे हैं आप सब लोग, I hope सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, मजेव होंगे आप तो आप लोगों की जो शिकायत थी ना, कि दी आपकी वीडियो आनी रही है, बहुत दिन हो गए आनी रही है तो आपके ये शिकायत अब हो गए ये धूर क्योंकि अब मैं एवरी डे आपके लिए अमेजिंग अमेजिंग बहुत ही अमेजिंग डियाईवाई लेकर आ रही हूँ और अमेजिंग के साथ मैं वो डियाईवाई इतनी इजी है ना कि बस किचन से ये फ्रिस से सामान उठाया और जल्दी से उसको बना ली एंड लगा ली उसको और सबसे बैस्ट ये है कि एक सिंगल अप्लिकेशन में आपको रिजल्ट मिल रहा है अमेजिंग आप लोग कोई भी डियाईवाई को मिस नहीं करना आप उसे रेगुलर यूज करिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट है इतने शांदा रिजल्ट है आप लोग रेगुलर अगर वीक में तीन बार एक रेमेडी को तीन बार अगर एक महीने रेगुलर यूज करेंगे ना आपको आप सीरियसली गंजे भी है ना तो सिर पे बाल निकलाएंगे तो आज मैं आपको बहुत अमेजिंग सा टोनर देने वाली हूँ टोनर देखिए हमें बनाते रहना ये लगाते रहना इसको कभी भी छोड़ना नहीं है जैसे एक वीक का बनाया एक वीक में ये वाला बना लिया खतम हो गया उसके बाद दूसरा बना लीजे नेक्स्ट वीक के लिए और इसको आप एवरी डे स्प्रे कर लीजे बालों में क्यूंकि जब हम स्प्रे करते हैं तो हमारे बालों में अच्छे से जल्दी से पैनिट्रेट होता है स्कैल्प के अंदर जाता है पोर्स के अंदर आप लोग नए है मेरे चैनल पे तो मैं आपको बता देती हूँ चिश ब्यूटी टिपल फास्ट हेर ओल पूरे इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड में फैल चुका है पहुंच चुका है लोगों तक अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं आपको एक वीडियो का लिंक दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग सबसे पहले चेक करना उसको वो मेरा चिश ब्यूटी ओल है जो मैं खुद से प्रिपेर करती हूँ पूरा नैचुरल तरीके से और उसमें कोई प्रिजर्वेटी कोई केमिकल मौजूद नहीं है 100% नैचुरल है वो और उसमें इतनी क्वालिटी बेस्ट है आपको जितने भी मैं इंग्रीडियन्ट से उस ओल को बनाती हूँ एवन क्वालिटी होती है और अब भी तक 100% रिजल्ट मिले हैं जितने लोगों ने खरीदा है उन सबको बहुत शांदार रिजल्ट मिल रहे हैं और उसके साथ मैं आपको जो गाइडेंस में देती हूँ जो भी कस्टेमर है उनका मैंने एक ग्रुप बना रखा है और उनको फ्री गाइडेंस भी मिलती है तो आप लोगों ने ऑईल नहीं बाय किया है तो अपने ऑईल बाय ज़रूर कर लिजए अगर आप बहुत परेशान है अपने हेयर फॉल से परेशान हो गए है तो आप उस ऑईल को ज़रूर से बाय करिए और अपने बालों में अपको कितना शांदार रिजल्ट मिलता है अब बढ़ते हैं हम टोनर की और और टोनर देख लेते हैं जल्दी से किस तरह से रेडी करना है तो गाइज इस टोनर को बनाने के लिए बहुत ही प्यारे से इंग्रीडियन्ट की जरूरत होगी प्यारे से मतलब बहुत ही जादा मुझे बहुत अच्छा लगता है ये करी इसमें मैंने करी लिए हैं आप देख लीजेए 10-15 इसकी लिफ्स है आधा चमच मैंने कलांजी ली है और पांसिच है मैंने आवला के पीस लिए हैं आपको लेना है एक ग्लास पानी नॉर्मल भगोने में डाली जा लीज आप चाहे तो इसे लोहे की कड़ाई में भी बना स यह जो इंग्रीडियंट से यह जो टोनर बने गा इसके रिजल्ट बहुत अच्छे है और इसको जब आप अपने बालों में लगाएंगे आपके बाल इतने सिल्की स्मूथ हो जाएंगे और गर्मी में जो बाल स्कल्प में चिपचिपाहट है वो दूर हो जाएगी तो मैं डैड ग्लास के करीब पानी भी डाल सकते हैं ताकि जब यह दस में कोख होगा ना बॉइल होगा पानी तो थोड़ा सा कम हो जाता है तो आप चाहे तो डैड ग्लास इसमें डाल दीजेगा अब मैं आपको बताती हूँ कि जो हमने करी लिप्स डाली है यह आपके बालों के बहुत बहुत ज़्यादा ब्लैक होते हैं जिसको प्री मैचिर ग्रेंगेर की प्राब्लम है ना वो सब मेरी वीडियो में जाकर देखना प्लेडिस आंडर जाकर देखना करीलीवस के नाम से फोल्डर बनावा है so curry leaves की पूरी series आप लोग करिए regular करिए and इसके बहुत अच्छे result है इसके अंदर देही iron होता है, calcium होता है, magnesium है, phosphorus है, vitamins की बात करें तो इसमें vitamins B है, vitamin C है यह सब इसके अंदर मौजूद होती है, goodness and यह आपके बालों में, scalp में किसी तरह का infection होड़ा है, उसको भी दूर करता है, किसी तरह का bacterial properties है, उसे दूर करता है and antimicrobial properties भी इसमें होती है, okay, so आपके बालों को यह काला बनायने के लिए बहुत अच्छा है and आपके scalp में आपके बालों को जो काला बनाने के लिए melanin का जो production होता है, उसे बरकरार रखता है, उसे कम नहीं होने देता, जिससे बाल काले बने रहते हैं आप लोग जब dye करते हैं, market की है न, जब बाल आपके white होने लगते हैं, आप लोग मार्केट की dye करते हैं, तो आप लोगों के market की dye की वज़े से आपके scalp के अंदर जो melanin का production होता है, वो inactive हो जाता है क्योंकि dye के अंदर एक ऐसा chemical मौजूद होता है, जो कि आपके scalp में जो इसका production है, melanin का उसको inactive कर देता है, कि वो होता ही नहीं है, जब production ही नहीं होगा, तो सोचिए बाल काले कैसे होंगे, जो बाल आपके काले हैं, वो भी white होने लगते हैं, है न, तो इसलिए market की जो dye वीडियो बहुत important है, आप लोग वो डाई को यूज करना छोड़ दीजे, वरना जो बाल काले हैं, वो भी सफेद हो जाएंगे, और धीरे धीरे आप गंजे हो जाएंगे, बाल जड़ेंगे बहुत जादा, यह सब चीजे होती है, आप लोगों को अंदाजा नहीं है, हम तो बुड़े दिखेंगे, हम तो मतलब बाल तो अभी मतलब छोटी एज में ही बाल तो वाइट हो जाते हैं, और अगर हम कुछ ना लगाएं तो सेर में बाल वाइट ही वाइट नजर आएंगे, बिलकुल सही है, आपका कहना बिलकुल सही है, बट गाईज, प्रकृति हमें इतनी नैचुरल चीजें दी है, कि हम उनसे भी अपने वाइट बालों को छुपा सकते हैं, उनको काला कर सकते हैं, ठीके, तो यहाँ पर एक सबसे इंपोर्टेंट जो चीज है, वो करी लीव्स है, करी लीव्स आपके बालों को काला बनाता है, जी हां 100% रिजल्ट है अगर आप इसे अपनी जिंदगी में उतार लेंगे, अगर आप इसे रेगुलर यूज करना स्टार्ट कर देंगे, करी लीव्स का ओईल लगाई, करी लीव्स के आप पूरी सीरीज करिए, मैंने जो चैनल पे दी है, अब भी आपको इन दिनों में इतनी जादा रेमेडी करी लीव्स उसमें डाल रही हूँ, कि अगर आप उसे रेगुलर यूज करेंगे तो आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, ठीके, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें है, जो कि अभी कुछ दिन पहले ही वीडियो गई है, ग्रे हेयर के उपर, आप लोग वो देखना उसमें इतने शांदार मैंने हेयर मास्क आपको दिया था, अगर आप वो रेगुलर वीक में दो दो तिन तिन बार हमेशा उसको यूज करने स्टार्ट कर देंगे तो आपके वाइड बालों की तो समस्या ही खतम हो जाएगी, ठीके, तो यहाँ पर देखी, बॉयल हो रहा ह तो रियली मैं बालों को मज़ा आने वाला है, तो हमेशा रोज, एवरी डे, मैं आपके लिए इतनी बहतरीन वीडियो लेकर आरी हूँ, तो आप लोग करिए, जो कर रहा है उनको रिजल्ट इतने अच्छे मिल रहे हैं, इतने शांदार मिल रहे हैं, मैं आपके साथ फिड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेंगे, और मेरा चिश ब्यूटी ऑईल जो है, वो बाय कर लीजे, ऑईल तो हमेशा एक फिक्स रखिए, तो इससे बढ़िया तेल तो इस जिंदगी में आपको मिली नहीं सकता, इस दुनिया में नहीं मिल सकता, तो उस ऑईल को आप हमेशा रखियो आपको मार्केट की चीजें लाकर, कुछ भी चीजें बालों में लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगे, आपके ना तो गंजे होंगे आप, नहीं आपको डेंडरफ होगा, नही कोई इन्फेक्शन होगा, आपके बाल इतने हैल्दी रहेंगे है ना, यहाँ पर देखे इसको पूरा च्छान लेना है च्छान कर और यह जो आप है ना इसको फैकिये मत आप जो भी हेर मास्क बना रहे हैं उसी के अंदर डालके और इसको आप ग्राइंडर में पूरा पीस लीज़े ठीक है अब ये पानी जो आपने देखा इसका color भी change हो गया और पानी की जो गुड़ना से वो बहुत जादा बढ़ गई है अभी मेरे पास spray bottle नहीं थी इसलिए जो है नाजदिन दी लगा रहे हैं ये और थोड़ा हाथ से ही लगा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं अगर आपके पास भी spray bottle नहीं है तो आप cotton की help से लगा लीजेगा ठीक है cotton लेकर लगा लीजे इस तरह से बालों में पूर अच्छे से लगा कर और आप इसे दो घंटे तीन घंटे चार घंटे छोड़ दिया और वैसे छोड़ सकते हैं इसको ऐसा नहीं के same day आपको बालों को wash करना है wash करने क जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको है ना कर दो